हलो स्थ्टूडेंट्स चैप्टर बन जुग्रोफी का स्टार्ट कर रखा था हमने development of resources हम कर रहे थें तो अब तेक हम नहीं किया था कि types of resources कितने types की होते हैं orism के basis पर किया खता's honors के basis पर किया था exировать ke basis पर किया था और status of development पर बेइस पर किया था ठीक है अगला जो हमारा इसमें टपिक आरहा है वो आरे के आपके निश्चारी के पेस नं-बर अपने यहां पर human beings use resources indiscriminately यह बात आप समझ रहे हैं कि human हम लोग क्या सुचते हैं हम लोग सुचते हैं कि हमें जो resources मिले हैं वो nature से मिले है naturally हमारे पास आये हुए हैं तो हम उनको एक तरह से बहुत बुरी तरह से उसका use कर रहे हैं मतलब उसको अंदा धुंद हम योग यूज करें हमें पता हैं नहीं है कि हमारे आगे आने वाले जनरेशन को यह चीज़े मिलेंगे या नहीं जैसे हम देखी रहे हैं सुनते भी हैं कि आगे आने वाले 25 इयर्स में हमारी जनरेशन के पास जो है वो water की capacity जो पीने वाला पानी है वो बहुत कम रह जाएगा बहुत कम बहुत कम बहुत कम ठीक है इतना कम कि आप सोच भी नहीं सकते जिसकादर हम waste कर रहे हैं हमें वो waste नहीं करना चाहिए ठीक है अब पहला क्या है जो इस वज़े से problem आ रही है किस वज़े से क्योंकि हम बहुत जादा resources को use कर रहे हैं access में use कर रहे हैं उसकी वज़े से जो problem आ रही है पहली problem है depletion of resources for satisfying the greed of a few people मतलब हम लोग बिल्कुल भी नेचर को नहीं देख रहे हैं अपने आगे आने वाजी जनरेशन को कुछ दे के नहीं जाना चाहरे हैं हम लोग बस कुछ लोगों की जो ग्रीड है भूक है उसको पूरा करने के लिए हम लोगों को पैसा मिले या और जादा रीचो इस चक्कर में हम लोगने और सारे resources बर्बाद करते रहते हैं ठीक है आगे आ रहा है resources divided in the society have's or have's not यह आप समझ लीजिए कि हमारी society में जैसे मैं आपको अगर मैं आपको rich or poor की बात करवा रही हूं यहां मैं power sharing की बात करवा रही हूं तो यहां भी एक इस डिवाइड हो रही है कि जो resources है ना वह has or have's not में हमारी सोसाइटी भी उस हिसाब से बटी हुए जिसके पास रिसोर्स है रिच पीपल माननो आप या जो पोटेंशियल है इस चीज को लेने के लिए उनके पास रिसोर्स भी है और वो इसको अच्छे से यूज भी करते रहते हैं लेकिन कुछ लोग हो हैं जो बहुत गरीब हैं तो अमीर और गरीबों में दो हिस्सों में एक तरह से हमारी सोसाइटी बट गई है इन रिसोर्स के चक्कर में ठीक है उसकी बात आता है ग्लोबल एकोलोजिकल क्राइस स्टार्ट्स ठीक है मलब कुलमिला के ऐसी सिच्वेशन आ रही है कि ग्लोबल लेवल पे बहुत सा है कि नोर्थ कोरिया में आए दिन मिसाइल्स वगेरा वो लोग अपना अटमिक परिक्शन करते रहते हैं ठीक है उसकी वज़े से क्या हो रहे है कहीं कहीं हर्थ क्वीक आते जा रहे है या कोई और प्रब्लम होती जा रही है नेचर के अंदर यह आप एक एक्जामपल ले स तो एक टाइम ऐसा आता है कि जो जो ओशन के नियर अबाउट के एरिया है वो सारे डूब रहे हैं ठीक है तो यह प्रब्लम कहां से शुरी हुई इंडस्ट्री से ग्लोबल वार्मिंग से और आकर खतम किस पर हुई वो लोग जो बड़े आराम से अपना जीवन जी रहे है अपने ओशन के नजदीक वाले अरिया में नुकसान उनको हो रहा है तो ग्लोबल एकोलोजिकल क्राइस इसी प्रब्लम से स्टार्ट हो रहे हैं ठीक है डेवल्लप्मेंट ऑव रिसोर्स में मैं आपको बता चका है कि इसकी वज़े से क्या क्या प्रब्लम हो रही है इसकी इसकी वज़े से अधर प्रब्लम्स भी हो रही है ठीक है आगे करते हैं हम लोग इसको जी इसके बाद वो कह रहे हैं कि चलो यह प्रब्लम्स तो हो रही थी अब उन्हें ठीक करने के लिए क्या किया जा सकता है ठीक है हम इसको ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं कि सब लेखते हैं sustainable development sustainable development का आप मतलब ले सकते हो development should take place without damaging the environment ऐसी development होने चाहिए जिससे की environment damage ना हो ठीक है and development in the present should not compromise with the needs of the future generation और ऐसा भी हो कि हम उसे आज भी यूज़ करें और अपनी आने वाली पीडियों के लिए यानी future में जो generation आ रही है उनको भी ऐसा ना हो कि उन्हें कोई चीज़ दिखे ही ना जैसे हम कहते हैं कि पानी 25 एर्स के बाद देखेंगे तो पानी हमारी generation को मिलना ही नहीं है इतना ब यह भी वह सेव रहे थोड़ा बहुत थीक है तो हमें इस ट्राइब के sustainable development करनी चाहिए उसके लिए क्या हुआ उसके लिए आपको बता दू रियो डियो जैनेरियो एक आर्थ समिट हुआ था ठीक है वह आर्थ समिट 1992 में इसमें क्या हुआ था कि लगबग मतलब यह एक जिसमें लगबग 100 से जादा लोगों ने मतलब देशों ने देशों के हैड ने या नी प्राइम मिनिस्टर ने प्रेजिडेंट ने पार्टिस्पेट किया और उसमें यह कहा गया उसमें मतलब इस चीज पर विचार रखा गया आप यह कह सकते हो कि एक एजेंडा बनाया ग और यह सब चीज़ें इन सब को बचाने की कोश्षिश किये जाएगी अब वह कोशिश में क्या था कि ऐसमें एक अगेंडा 21 अडॉप्ट किया गया इस च्वह नां दिया गया यानि कि यह अशुमिट हो ही थी जो यह समेट ती अवा 1992 में इसमें से क्या निकलकर आया इसमे Environment and Development UNCED इसका मतलग था कि आप यह क्या सकते हो कि सयुक्त राष्टर ने यानि United Nation ने हमारे environment को develop करने के लिए एक तरह एजेंडा पास किया और इसमें कहा गया कि हम कुछ main aim लेकर चलेंगे जो main हमारे aim होंगे objectives होंगे वो होंगे कि हम सभी को मतलब यह नहीं है कि एक देश ही सिर्फ देखेगा कि हमें अपने environment को बचाना है या हमें अपनी आगे आने वाली generation के लिए कुछ बचा कर रखना है नहीं बलकि सभी देश वर्ल्ड के जितने भी उसमें शामिल थे hundred के near about countries वो सब मिलकर यह देखेंगे कि हमें किस तरह से अपने आगे आने वाली generation के लिए जो है वो यह सब चीजे सेव करकर रखनी है तो उसमें क्या-क्या चीजे में रखी गई एक तो environment damage ना हो दूसरा poverty कम की जाए और तीसरा disease से जो problems होती है जीजेज ना फैले इस ट्राइब की यह तीन चार एम रखने रखे गए एजेंडा 21 में एक यह तीन में एम थे उसके और इसके लिए सबसे बड़ा काम जो किया ना कि उन्होंने मलब जो उनका major objective था एजेंडा 21 का उन्होंने कहा कि जो हमारा एजेंडा 21 है वह local government के हिसाब इसमें district में जो हमारी मुंसी फाल्टी होती है यह कोई एजेंडा बनाएंगे यह ऐसी techniques बनाएंगे जिनके true क्या होगा कि यह ऐसी मतब सवरे विचार अपने रखेंगे यह अपनी ऐसी आप कह सकते हो policies बनाएंगे जिनके true environment वगेरा जो है वह नुक्सान ना हो उनको poverty कम हो diseases से बचा जा सके ठीक है अब मेरी साब से यह आपका हो गया है इसके बाद हम अगला जो मैं class देने वाली हूं आपकी वह हम लेंगे की resource planning क्या है और इंडिया की resource planning क्या है ओके take care thank you